Hi guys, welcome to youtube and welcome to 6th lesson of javascript तो आज की इस lesson के अंदर हम study करेंगे comments की What is comments in javascript and how to use comments in javascript Comment क्या चीज होती है javascript के अंदर और किस तरह से comments का use करते हैं javascript में ये चीज हम सिखेंगे आज की इस video के अंदर चलिए स्टार्ट करते हैं सीखना तो हमारे पास यहां पर html है css है जिन लोग ने html और css पढ़ी होगी उनको पता होगा comments क्या चीज होती है किस काम आते है comments तो javascript में भी same ही है तो comments होता गया basically comments के अंदर हमें syntax मिलता है उस syntax के अंदर हम जितना भी text लिखते हैं या जितना भी program हम लिखते हैं codes को लिखते हैं वो सारी की सारी चीज़े ignore हो जाती है compiler कभी भी उसको read नहीं करेगा जितनी भी चीज़ें आप comment के अंदर लिखते हो वो कभी run नहीं होती हमेशा ignore कर दी जाती है compiler के दोआरा एक्जाम्पल के तौर पर अगर मैं आपको एक्जाम्पल दूँ यहां पर तो यहां पर आप देखेंगे हमार पास code 1 है and code 2 है और आप चाते हो जो code 1 है वो run ना हो और आप चाते हो सिर्फ और सिर्फ code 2 जो है run हो तो इसमें आप क्या करोगे कुछ लोग बोलेंगे कि हम इस code 1 वाली line को ही delete करतेंगे और simple और काम हो जाएगा और फिर हमारी यह वाली line run कर जाएगी लेकिन कई बार क्या होता है हमें future में इस code की जरूरत होती है future में हो सकता है हमें इस code की जरूरत पड़े तो हमें इसको रखना पड़ेगा वहाँ पे अपने प्रोग्राम में तो बिन डिलीट किये भी हमें इसको रख सकते हैं हमारे प्रोग्राम में किस तरह से comments की मदद से हमें क्या करना पड़ेगा basically इस वाले code 1 को comment के अंदर लिखना पड़ेगा और जब हम इस फाइल को run करवाएंगे तो compiler इस line को जब read करेगा तो वो check करेगा यहाँ पे तो comment का sign है यानि कि इसको हमें ignore करना है तो compiler इसको ignore कर देगा इस line को और जो हमारा code 1 है यह run नहीं होगा और यहां पे इसका result है तो हमारे पास JavaScript के अंदर two types के comment है एक है single comment और दूसरा है multiple comment तो दूनों के नाम सा ही difference पता लगता है single comment की मतल से हम सिरफ एक line को comment बना सकते है एक बारी पे एक line और multiple comment की मतल से हम multiple lines को यान की 10 से 12 वाक्त जितनी चाहो उतनी lines को आप comment बना सकते हो एक ही बारी पे तो अब practically करते हैं इस चीज़ को तो मैं चाहता हूँ यह 10 plus 30 equal to 40 वाली line काम ना करें तो इसको हमें comment के अंदर लिखना पड़ेगा तो यहां पे मुझे क्या करना पड़ेगा इस वाली line को मैं चाता हूँ यह comment बन जाए तो इसके starting में मुझे क्या करना पड़ेगा document के आगे मुझे double slash लगाना पड़ेगा double slash लगाने से क्या होता है हमारी line comment बन जाती है तो double slash और यह line क्या बन गई comment बन गई हमारे पास और अब compiler इसको ignore कर देगा और यह अब run नहीं होगी save and refresh और वो line देखिए run नहीं हुई अगर मैं यहां से double slash हटा देता हूँ वापिस और वापिस ऐसा ला देता हूँ इसको जैसा पहले था और save करता हूँ refresh करता हूँ तो result आजाएगा हमारे पास because अब यह चीज comment के अंदर नहीं है तो जिस भी चीज को आपको ignore करवाना है आपको उसको क्या करना है उसके आगे double comment लगा देना है अब example के तोर में मैं चाता हूँ यहां से लेके यहां तक सारी की सारी line है क्या हो जाए comment हो जाए ignore हो जाए तो मैं क्या करूँगा इनके आगे double slash लगा दूँगा लेकिन इसमें मुझे बहुत सारा time लगा मुझे हर एक line के अंदर क्या लगाने पड़े double slash अब सोचिए अगर मुझे 1000 line को comment में लिखना है तो मैं थोड़े ना हर line के आगे double slash लगाता रहूँगा तो यहाँ पर मैं क्या use करूँगा multiple comments का use करूँगा multiple comments की मतल़ से हम एक ही बारी पर जितनी चाहे उतनी line को क्या करवा सकते हैं ignore करवा सकते हैं comment के अंदर लिख सकते हैं तो मैं चाता हूँ यहां से लेकिए यहां तक का program क्या बन जाए comment बन जाए तो हम क्या करेंगे जहां से हमी उसको comment बनाना है वहाँ पर हम लिखेंगे slash star और फिर आप देखेंगे सारा का सारा program जो है हमारा comment बन गया लेकिन हम नहीं चाहते हैं सारा program comment बन जाए हम चाहते हैं सिर्फ यहां तक comment बनेए तो हम क्या करेंगे इस वाले tag को जो हमने slash star लिखा है इसको हमने close करना पड़ेगा यहां पर तो हम क्या करेंगे star और slash लगा देंगे और यह देखें यह comment बन गया यह है multiple comment यानि कि एक ही भारी पर बहुत सारी line को comment बना देना save किया file को अब यह वाली line फिर से क्या हो जाएगी? ignore हो जाएगी refresh और देखे ignore हो गई और run नहीं हुई comments की मदद से आप क्या कर सकते हो comment के अंदर आप जो चाहे वो कर सकते हो आप चाहें तो text लिख सकते हो यहां पर okay text लिख सकते हो और save करोगे और यह text भी क्या हो जाएगा ignore हो जाएगा तो जिदनी भी चीज़े आप comment के अंदर करते हो basically वो हमेशा ignore हो जाती है और run नहीं होती तो comment का use कहां पर करना है वहां पर करना है comment का use जहां पर आप चाहते हो कि वो program run ना हो और comment का use आप अपने program को define करनी के लिए भी कर सकते हो मतलब कि अगर आपने बहुत सारे coding की है अपने web page में और आपको future में उसमें कोई update करनी है तो आप comment की मद्द से वहां पर लिख सकते हो कि ये वाला जो program है इसके काम आता है ये वाला code इसके काम आता है तो उनके बारे में आप detail में लिख सकते हो कमेंट के अंदर ताकि in future आपको easy रहे उसको update करना तो thank you so much for watching this video please like, share and subscribe कोई question हो तो आप comment section में पूछ सकते हो I hope आपको comments समझाएं bye take care कर दो